मेरा नाम हर्ष और आज हम देखने वाले है अप्लायर मैथमेटिक्स में ट्रप्रेजाइडल रूल तो यह पहले यूस क्यों कि यह करते हैं हम लोग तो एक कोई भी अगर आपके बास डेफिनेट इंटेग्रेल है सपोज यहाँ पे इंटेग्रेशन ओफ लिमिट्स दिया है मैंने ए से लेके बी तक f of x dx अगर आपको उसको इंटेग्रेट करना है तो हम क्या करते हैं बेसिकली नॉर्मल इंटेग्रेशन से आप उसको सौल कर सकते हो बट हमारे पास है ना कुछ नुमेरिकल इंटेग्रेशन मेतड्स है अब उसका मतलब क्या होता है कि बेसिकली आपको उसको डिरेक्ली इंटेग्रेट नहीं करना खाले एक फॉर्मिला में आप वैलुईज डालके है ना उसका अंसर ले सकते हो तो ट्रपेस ओडर रूल इसमें होता क्या है अगर आपको इंटेग्रेशन ओफ एफ ओफ एफ देएक्स और लिमिट से ए से लेके बीतक करना है तो उसका फॉर्मिला डिरेक्ली एज बाई टू इंटू एक्स प्लस टू आर अभी एज एक्स और आर के वाल्यूज रहते हैं अभी क्या-क्या होते है एक्स जो होता है वह हमारा step size होता है वह हम जम sum देखेंगे ना तम आपको बताता हो x होता है वह है sum of extreme coordinates ठीक है x मतलब extreme में x होता है इसके लिए उसको x से represent करते है extreme मतलब क्या सबसे पहला और सबसे last वह दोनों का addition अभी किसका addition basically values का addition और r होता है extreme coordinates हो रहते है जो first and last उसको छोड़गे जितने भी remaining coordinates है उसका sum ठीक है सो अब हम इसपे एक sum देखते है तो जो भी है सब clear हो जाएंगे doubts question is evaluate अभी definite integral दिया है integration of 0 से लिके 1 तक under root of sin x plus cos x dx by trapezoidal rule by using the following data तो आप तो कुछ अपने को data दिया गया है अभी integration में आप इसको normally integrate कर लोगे तो आपको कुछ value मिलेगा एक चीज है कि यह जो भी numerical integration methods होते हैं आपने को approximate value देते है मदब exact value नहीं देगे जो आपको integration से मिलेगा कुछ उसके आसपास के values रहेंगे बट उतना error चलता है so इसमें क्या होता है कि x के values डाले गए है 0,2, 0.4, 0.6, 0.8 and 1 अभी यह values है ना basically h यहां से निकलता है हम लोग क्या कर रहें अगर आप देखे रहो सब के बीच का difference 0.2 का है तो जो मेरा h हो जाएगा ना वो मेरा 0.2 हो जाएगा h मेरा 0.2 हो जाएगा अभी यहां पर तो suppose मुझे data दिया है अगर मुझे question में data नहीं दिया रहते तो मैं क्या करता खाली आपको उसको evenly distribute करना है तो x तो कुछ भी हो सकता है ठीक है और जो भी x के values है उसके corresponding y के values है और अगर आपको tally करना तो आप calculator में भी tally कर सकते हो यह values डालके देखो के suppose 0.2 तो उसका answer यह यह आता है तो यह हम लोग आगे भी follow करेंगे हमारे जो दूसरे methods है Simpsons 1 3rd 3rd rules उसमें भी तो ओके तो अभी क्या होता है sum of extreme ordinance मतलब क्या जो सबसे last वाले दो first and last y0 and y5 तो यह दोनों का हम लोग values का addition करेंगे तो that is 1 plus 1.1755 तो यह value क्या हो गया मेरा 1.1755 sorry यह कितना हो जाएगा 2 हो जाएगा क्योंकि 1 plus 1 है ठीक है तो यह हो गया 2.1755 अभी मुझे r निकलना है तो y0 और y5 छोड़के जितने भी है मतलब y1 plus y2 plus y3 plus y4 ओके जो भी चार values है उसको हम लोग add करेंगे तो जब अब add करते तो अपने को answer मिलता है 4.5986 ठीक है मतलब 1,2,3,4 extreme ordinates को छोड़के कोई भी values बस अभी अपने को क्या करना है basically formula में इसको substitute करना है so अपने को trapezoidal rule का formula पता है that is integration of a to b f of x dx equal to h by 2 into x plus 2r अभी value substitute करेंगे h क्या है 0.2 by 2 into x का value मुझे मिला है 2.1755 plus 2 multiply by r r क्या है मुझे 4.5986 ठीक है so अभी इसको solve करेंगे तो यह हो जाएगा 0.1 और हम लोग इसको add करेंगे 2.1755 plus यह आपके हम लोग multiply कर सकते है so 6 to the 12 1 carry 8 to the 16 17 1 carry 9 to the 18 1 19 1 carry और यह होगा 11 1 carry और 4 to the 8 9 तो 9.1972 something अपने को मिलता है और फाइनल जब हम इसको solve करेंगे तो अपने को answer जो मिलता है वो है 1.13727 ठीक है आप इसको solve करके देख सकते हो तो अपने को final answer यह मिलता है मतलब क्या हो देर्फोर integration of 0 to 1 under root of sin x plus cos x का value क्या हो गया 1.13727 by trapezoidal rule तो this was all about trapezoidal rule खली यह formula देखना और खली पता होना चे h होते हो step size होते है आप step size कैसे भी decide कर सकते हो x होते हो first and last का addition होते है और r होते हो remaining addition होते है and thank you so much for watching the video अगर आपके कोई भी doubts है regarding trapezoidal rule तो comment section में आपके आपके दोचके है रिगादी यह जरुरुरु इसका answer देंगे have a nice day and all the best for your exams